दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार से आपका जो aadhar card है उसमें मोबाइल नंबर तो लिंक होता ही है, साथ ही आप मोबाइल नंबर के साथ साथ आपका जो aadhar card है उसमें email id को किस प्रकार से रजिस्टर कर सकते हो। aadhar card में अगर email id रजिस्टर्ड होती है तो आपका जो aadhar card में ओटीपी वाला सिस्टम होता है, मान लीजिए आपको aadhar card में कुछ भी डिटेल वेरीफाई करवानी होती है, कुछ भी ऑथेंटिकेट करना होता है, तो आपका जो aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होता है उस पर एक ओटीपी आता है। उसी तरीके से अगर आपका aadhar card में email id रजिस्टर्ड होता है तो आपको आपका जो aadhar card में मोबाइल नंबर पर ओटीपी आता है, उसी तरीके से आपको email id पर ओटीपी रिसीव होता है। अगर आपका aadhar card में जो मोबाइल नंबर लिंक था वह बंद हो गया है तो आपकी जो email id है उस पर जो ओटीपी आता है उसके माध्यम से आप आधार के सारे काम कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको ऑनलाइन प्रोसेस बताऊंगा जिसकी मदद से आप aadhar card में अपनी जो email id है उसको किस प्रकार से link कर सकते हो। तो चलिए बढ़ते हैं प्रोसेस की ओर।
aadhar card में email id को अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपको इस वाली वेबसाइट पर आना है। इसका जो लिंक है वो आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर लॉगिन बाई मोबाइल नंबर और email id का ऑप्शन मिलता है। आपको दोनों में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो ऑप्शन आप ऊपर सेलेक्ट करते हो उसका नंबर आपको यहाँ पर डालना है। अगर आप मोबाइल नंबर सेलेक्ट करते हो तो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। अगर आप email id सेलेक्ट करते हो तो email id आपको यहाँ पर डालनी है। के बाद आपको जो ये कैप्चा कोड दिख रहा है, यह वाला कैप्चा कोड आपको नीचे बॉक्स में डालना है और उसके बाद जो सेंड ओटीपी का बटन दिखता है, इस सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो भी मोबाइल नंबर email id आपने डाली है उस पर एक ओटीपी आया है, वह वाला ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है और सबमिट ओटीपी एंड प्रोसीड पर आपको क्लिक करना है। के बाद आपके सामने ऐसा पेज आएगा। यहाँ पर आपको अपडेट आधार का ऑप्शन मिलता है। आपको इस अपडेट आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नाम डालना है, यहाँ पर वह वाला आधार नंबर डालना है जिस aadhar card में आप email id अपडेट करना चाहते हो। जो aadhar card में नेम है वह नेम आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपको नीचे इंडियन रेसिडेंट चूज करना है। उसके बाद what do you want to update इस वाले ऑप्शन में से आपको बायोमेट्रिक सेलेक्ट कर लेना है। बायोमेट्रिक सॉरी बायोमेट्रिक आपको यहाँ पर सेलेक्ट नहीं करना है। यहाँ पर आपको email id सेलेक्ट करना है। email id पर आपको टिक करना है और उसके बाद जो प्रोसीड का बटन दिख रहा है इस प्रोसीड पर आपको क्लिक करना है। के बाद आपके सामने ऐसा पेज आएगा। यहाँ पर वह वाली email id आपको एंटर करनी है जिस वाली email id को आप अपने aadhar card के साथ link करना चाहते हो। उसके बाद आपको कैप्चा कोड डालना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। जो भी email id आपने डाली है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है, वह ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देते हो उसके बाद आपको नीचे आना है और सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करते हो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपको चेक बॉक्स कर क्लिक करना है और सबमिट कर देना होता है।
जैसे ही आप सबमिट कर देते हो, यहाँ पर लिखा हुआ आ जाता है your application has been submitted, your appointment ID is. यहाँ पर आपको एक अपॉइंटमेंट आईडी मिल गई है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, अन्यथा आपको यहाँ पर उसके बाद बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक कर देते हो, आपको यहाँ पर जो भी आपका सेंटर है वो सेंटर चूज करने के लिए बोला जाता है। तो सेंटर को सर्च करने के लिए आपको यहाँ पर आपके एरिया का जो भी पिन कोड है वह पिन कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है और गेट डिटेल पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपके एरिया में आधार सेवा सेंटर हैं जहाँ पर आधार का काम चल रहा है, उनकी लिस्ट आपके सामने आ जाती है। यहाँ पर आपको एक जो भी आप सेंटर सेलेक्ट करना चाहते हो उसके आगे आपको बुक अपॉइंटमेंट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देते हो, आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर जो आपको रेड कलर में जो डेट दिख रही है, इसका मतलब है कि इस डेट को कोई भी स्लॉट अवेलेबल नहीं है। अगर यह ग्रीन कलर का आपको कोई डेट दिखता है तो उस डेट को आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हो। तो यहाँ पर हमें कोई भी नवंबर नवंबर के महीने में कोई भी स्लॉट अवेलेबल नहीं दिख रही है, तो हम दिसंबर पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे ये दिसंबर में भी कोई स्लॉट अवेलेबल नहीं बता रहा है। अगर ये ग्रीन कलर का कोई भी डेट आपको यहाँ पर दिख जाता है तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस डेट को क्लिक करते ही आपकी जो अपॉइंटमेंट है वो बुक हो जाती है और आपकी डेट फिक्स हो जाती है। उस डेट को आपको आपका जो भी आधार सेवा केंद्र आपने सेलेक्ट किया है, यह वाला एड्रेस यहाँ पर आपको जाना है, आपके aadhar card आपको ले जाना है और जिसका aadhar card है उस कैंडिडेट को साथ में जाना है और वहाँ पर आपकी जो email id है उसको अपडेट कर दिया जाता है।